आज हम देश की राजधानी को नए भारत की आवश्यक्ताओं और आकांशाओं के अनुसार विक्सित करने की तरफ एक महत्वपूर्ण कदम बढ़ा रहे हैं ये नया डिफेंस ऑफिस कॉंप्लेक्स हमारी सेनाओं के कामकाच को अधिक सुविधा जनक अधिक प्रभावी बनाने के प्रयासों को और ससक्त करने वाला है इन नई सुविधाओं के लिए डिफेंस से जुड़े सभी साथियों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आप सभी परिचीत है कि अभी तक डिफेंस से जुड़ा हमारा कामकाच दूसरे विश्वयुत के दोरान बनाए गए हटमेंट से ही चल रहा था ऐसे हटमेंट जिनको उस समय गोड़ों के अस्तबल और बैरकों से सम्बंदी जरूँ के अनुसार बनाए गया आजहादी के बात के दसकों में इनको रक्षा मंत्रा ले थल सेना नव सेना और वायू सेना के दफ्तरों के रूप में विक्सित करने के लिए समय समय पर हल्की फुली मरंबत हो जाती थी कोई उपर के अधिकारी आने वाले तो थोड़ा पेंटिंग हो जाता था और ऐसे ही चलता रहा इसकी जब बारीकियों के मैंने देखा तो मेरे मन में पहला विचारी आया कि ऐसी बुरी अवस्ता में हमारे इतने प्रमूख सेना के लोग देश की रक्षा के लिए काम करते हैं इसकी इस हालत के सबंद में हमारे दिल्ली के मीडिया ने कभी क्यों लिखा क्यों नहीं ये मेरे मन में होता था वरना ये ऐसी जगह थी कि जुरूर को इनको अलोचना करता कि भारत सरकार क्या कर रही है लेकिन पता नहीं किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया इन हट्मेंट्स में आने वाली परिशानियों को भी आप लोग भली भादी जानते हैं आज जब 21 सदी के भारत की सैन्य ताकत को हम हर लिहाज से आधुनिक बनाने में जूटे हैं एक से एक आधुनिक हथ्यारों से लेस करने में जूटे हैं बॉर्डर इंफ्रस्रेक्टर को आधुनिक बनाया जा रहा है चीफ अब डिफेंस टाप के माध्यम से सेनाओं का कोडिनेशन बहतर हो रहा है सेना की जरुरत की प्रोक्रॉर्मेंट जो सालों साल चलती थी वो तेज हुई है तब देश की रक्षा सुरक्षा से जुड़ा कामकाच दस्वों को पुराने हटमेंट से हो ये कैसे संभव हो सकता है और इसलिए इन सीतियों को बदलना भी बहुत जरूरी था और मैं यह भी बताना चाहूंगा कि जो लोग सेन्टरल विस्टा के पूजे के पीछे डंडा लेकर के पड़े थे ये बड़ी चतुराई से बड़ी चालाकी से सेंट्रल विस्टा प्रजेक का ये भी एक हिस्सा है साथ हजार चे अधिक सेना के अपसर जहां काम करते हैं वो व्यवस्ता विक्सित हो रही हैं इस पर बिल्कुल चूप रहते थे क्योंकि उनको मालूम था कि जो ब्रह्म फेलाने का इरादा जूट फेलाने का इरादा है जैसे ही इस बात की सामने आएगा तो फिर उनके सारी गबाजी चल नहीं पाएगी लेकिन आज देश देख रहा है कि सेंट्रल विस्टा के पीशे हम कर क्या रहे हैं अब देखिए अब केजी मार्ग और अफ्रीका एवन्यू में बने ये आधुनिक ओफीस रास्त की सुरक्षा से जुड़े हर काम को प्रभावी रुप से चलाने में बहुत मदद करेंगे राजधानी में आधुनिक डिफेंस एंकलेव के निर्माण की तरफ ये बड़ा और महत्वक्पून स्टैप है दोनों परिसरों में हमारे जवानों और करमचारियों के लिए हर्द जरूरी सुविदा दी गई है और मैं आज देश वास्यों के सामने मेरे मन में जो मन्संच चल रहा था उसका भी जिक्र करना चाहता हूँ 2014 में आपने मुझे सेवा करने का सवभाग दिया और तब भी मुझे लगता था कि ये सरकारी दप्तरों के हाल ठीक नहीं है संस्वत भवन के हाल ठीक नहीं है और 2014 में आकर के ही मैं पहला एक काम कर सकता था लेकिन मैंने वो रास्ता नहीं चुना मैंने सबसे पहले भारत की आन, बान, शान भारत के लिए जीने वाले, भारत के लिए जूजने वाले हमारे देश के बीर जवान जो मात्र भूमी के लिए शहीद हो गए उनके आस मारक बनाना सबसे पहले तै किया और आज जो काम आज़ादी के तुनंत बाद होना चाहिए था वो काम 2014 के बाद प्रारम हुआ है और उस काम को पुर्ण करने के बाद हमने अमारे दप्तरों को ठीक करने के लिए सेंट्रल विस्था का काम उठाया सबसे पहले हमने याद किया मेरे देश के बीर शहीदों को बीर जवानों को साथियों यह जो निर्माण कारिय हुआ है काम काज के साथ साथ यहां आवासिय परिश्थर भी बनाए गए गए जो जवान 24 बाइ 7 महत्वपूर सुरक्षा कारियों में लगे रहते हैं उनके लिए जरूरी आवास कीचन मैज इलाज से जुड़ी आदुनिक सुविधाएं इन सब का भी निर्माण किया गया है देश भर से जो हजारों रिटाइड साइनिक अपने पुराने सरकारी कामकाज के लिए यहां आते हैं उनको भी अब उनके उमर के एक सिती पर वो पहुंचे हैं उनका भी विशेश खयाल रखना उनको ज्यादा परेशानी ना हो इसके लिए भी उचीत कनेक्टिविटी का यहां ध्यान रखा गया है एक अच्छी बात यह भी है जो बिल्लिंग अब बनी है वो इको फ्रेंडली है और राजधानी के भवनों का जो पुरातन रंग रूप है जो उसके पहचान है उसको बरकरार रखा गया है उसको बनाय रखा गया है भारत के कलाकारों की आकरशक कलाकुर्थियों को आप मंदिर भर भारत के प्रतिकों को यहां के परिसरों में स्थान दिया गया है यानि दिल्ली की जिवन्तता और यहां के परियावरन को सुरक्षित रखते हुए हमारी सांस्कृतिक विवितता का आधूनिक स्वरूब यहां हर कोई अनुभव करेगा साथियों दिल्ली को भारत की राध्धानी बने सो वर्षे अधिक का समय हो गया है सो वर्षे अधिक के इस कालखन में यहां की आबादी और अन्य परिस्थित्यों में बहुत बड़ा अंतर आ चुका है जब हम राध्धानी की बात करते हैं तो वो सिर्फ एक शहर नहीं होता है किसी भी देश की राध्धानी उस देश की सोच उस देश के संकल्प उस देश का सामर्थ और उस देश की संस्कृति के प्रती होती है भारत तो लोकतंत्र की जननी है इसलिए भारत की राध्धानी ऐसी होनी चाहिए जिसके केंद्र में लोक हो जनता जनार्दन हो आज जब हम इस अफ लिविंग और इस अफ डूइंग बिजनेस इस पर फोकस कर रहे हैं तो इसमें आधुनिक इंफ्रास्रक्टर की भी उतनी ही बड़ी भूमिका है सेंट्रल विस्टा से जुड़ा जो काम आज हो रहा है उसके मुल में यही भावना है इसका विस्टार हमें आज शुरू हुई सेंट्रल विस्टा से जुड़ी वेब साइट्स में भी दिखता है साथियों राजदानी की आकांच्छाओं के अनुरूप दिल्ली में नए निर्मार पर बीते वर्षों में बहुत जोर दिया गया है देश भर से चुड़कर आए जन प्रतिनिध्यों के लिए नए आवास हो अंबेडकर जी की स्मृतियों को संजोने के प्यास हो अनेग नए भवन हो जिन पर लगातार काम किया गया है हमारी शेना हमारे शहीदों हमारे बलिदानियों के सम्मान और सुविदा से जुड़े राष्ट्रियस मारक भी इसमें शामिल है इतने दसकों बार, सेना, अर्दसाइनिक बलों और पुलिस बल के शहीदों के लिए राष्ट्रियस मारक आज दिल्ली का गवरो बढ़ा रहा है और इनकी एक बहुत बड़ी विशेस्ता ये रही है कि इनमें से अधिकतर तय समय से पहले पूरे किये गए है वरना सरकारों की पहचान यही है होती है, चलती है, कोई बात ने चारचे में नया तो देर स्वाभाविक है हमने एक नया बरकल्चर सरकार में लाने का इमानदारी से प्रयास किया है ताकि देश की संपति बरबात न हो समय सिवा में काम हो निर्धारित खर्च से भी कुछ कम खर्च में क्यों न हो और प्रोफेशनल इजब हो, एफिसेंसी हो इन सारी बातों पर हम बल दे रहे हैं यह सोच यह अप्रोच में आई एफिसेंसी का एक बहुत बड़ा उधारन आज यहां प्रस्तूत है डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स का भी जो काम चोबिस महने में पुरा होना था वो सिर्फ बारा महने के रिकॉर्ड समय में कम्प्रीट किया गया यहने पचास प्रतीशत समय बचा लिया गया वो भी उस समय जब कोरोना से बनी परिस्तितियों में लेबर से लेकर लोकडाउन डिकना अफलाना न जाने कितने सारी कठिनाईयों से बीचम गुज्रे हैं इन तमाम प्रकार की चुनवतियां सामने थी कोरोना काल में सैंकडो स्रमीकों को इस प्रोजेक्ट में रोजगार मिला है इस निर्मान कारिय से जुड़े सभी स्रमिक साथी सभी इंजीनियर सभी कर्मचारी अधिकारी ये सब के सब इस समय सीमा में निर्मान के लिए तो अभिदन के अधिकारी है लेकिन साथ साथ कोरोना का इतना भयानक जब खौप था जीमन और मुर्त्यू के बीच में सवालिया नसान थे उस समय भी राष्ट निर्मान के इस पवित्र कारिय में जिन जिन लोगों ने योगदान किया है पुरा देश उनको बढ़ाई देता है पुरा देश उनका अभिनंदन करता है यह दिखाता है कि जम नीती और नियत साथ हो इच्छा शक्ती प्रबल हो और प्रयास इमानदार हो तो कुछ भी असंभव नहीं होता है सब कुछ संभव होता है मुझे विश्वात है देश की नई पार्लामेंट बिल्लिंग का निर्मान भी जैसे हरदीब जी अभी बड़े विश्वात के साथ बता रहे थे तैस समय सीमा के भीतर ही पूरा होगा साथियों आज कंस्रक्शन में जो तेजी दिख रही है उसमें नई कंस्रक्शन टेकनोलोजी की भी बड़ी भूमिका है डिफेंस ओफिस कॉंप्लक्श में भी पारम पारीक आर्सीची निर्मान के बजाए लाइट गेस टील फ्रेम तेकनीक का उप्योग किया गया है नई तेकनीक के चलते ये भवन आग और दूसरी प्राकृतिक आपदाओं से अधिक सुरक्शित है इन नए परिशनों के मनने से दरजनों एकर में फैवे पूराने हटमेंट्स के रख रखाओं में जो खर्च हर वर्ष करना पड़ता था उसकी भी बच्चत होगी मुझे खुशी है कि आज दिल्ली ही नहीं बलकि देश के अन्य शहरों में भी स्मार्ट सुविधाएं विक्सित करने गरीबों को पक्के घर देने के लिए आधुनिक कंस्रक्शन टेक्नलोजी पर फोकस किया जा रहा है देश के छे शहरों में चल रहा लाइट हाउस प्रजेक इस दिशा में एक बहुत बड़ा प्रयोग है इस सेक्टर में नए स्टार्ट अप्स को प्रोशाइद किया जा रहा है जिस स्पीड और जिस स्केल पर हमें अपने अर्बन सेंटर्स को ट्रांस्फर्म कर रहा है वो नई टेक्लोलोजी के व्यापक उप्योग से ही संभव है साथ्यों यह जो डिफेंस ऑफिस कॉंप्लेक्स बनाए गए हैं यह वर्क कल्चर में वर्क कल्चर में आये एक और बढ़लाव और सरकार की प्रात्विक्ता का प्रतिमीम है यह प्रात्विक्ता है उपलब्द लेंड का सदुप्योग और सिर्फ लेंड ही नहीं हमारा यह विस्वास है और हमारा प्रयास है कि हमारे जो भी रिसोर्सी है हमारी जो भी प्राकृतिक संपदाएं है उसका अप्टिमम यूटिलाजेशन होना चाहिए अनाप सनाप ऐसी संपदा की बरबादी अब देश के लिए उचीत नहीं है और इसी सोच के परड़ाम स्वरुप सरकार के अलग अलग डिपार्टमेंट के पास जो जमीने हैं उनके प्रापर और अप्टिमम यूटिलाजेशन पर परफेक्ट प्लानिंग के साथ आगे बढ़ने पर बल दिया जा रहा है यह जो नए परिशर बनाये गए हैं वो लगभग तेरा एकड़ भुमी में बने हैं देश वासी आज जब यह सुनेंगे जो लोग दिन रात हमारे हर काम की आलोचना करते हैं उनको जरा उनका चहरा सामने रखकर के इन चीजों को सुने देश वासी दिल्ली जैसे इतने महत्वपूर्ण जगा पर 62 एकड़ भुमी में राज दानी के अंदर 62 एकड़ भुमी में इतनी विशाल जगा पर यह जो हटमेंस बने हुए थे उसको वहां से हमने सिप्ट किया और उत्तम प्रकार की बड़ा सदुप्योग होगा यानि इतनी बड़ी और आदुनिक सुविधाओं के लिए पहले के मुकाबले लगबग पाज गुना कम भुमी का उप्योग हुआ है साथियों आजहादी के अमरितकाल यानि आने वाले 25 सालों में नए आत्म निर्भर भारत के निर्मार का ये मिशन सबका सबके प्रयाश से ही संबव है सरकारी व्यवस्ता की प्रोडक्टिविटी और एफिसेंसी बढ़ाने का जो बिड़ा आदेश ने उठाया है यहाँ बन रहे नए भवन उस सपनों को सपोर्ट कर रहे हैं उस संकल्प को सांकार करने का विश्वाद जगा रहे हैं कॉमन केंद्रियस सचिवालय हो कनेक्टेड कांफरेंस हॉल हो मैट्रो जैसे पॉब्लिक ट्रांसपोर से सुलप कनेक्टिविटी हो ये सब कुछ राजधानी को पीपल फ्रेंडली बनाने में भी बहुत मदद करेंगे हम सभी अपने लक्षों को तेजी से प्राप्त करें इसी कामना के साथ मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत सुब कामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद